सो हेलो एवरीवन, मैं हूं shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji. मेरे प्यारे बच्चों, शाम के पांच बज चुके हैं और शिवम सर आपके सामने लाइव आ चुके हैं। आज के इस सेशन में शिवम सर क्या करने वाले हैं आप सभी को पहले से पता है कि यहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मेंडल का एक संकर संकरण, या फिर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं द्विसंकर संकरण, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है mono hybrid cross and dihybrid cross. देखो भाई, अगर आपको बोर्ड एग्जाम में अपने छह से सात नंबर पक्के करने हैं तो लगातार दो दिन के लेक्चर आपके लिए बहुत ज्यादा मददगार हो सकते हैं, क्योंकि आज हम लोग समझेंगे मेंडल का एक संकर संकरण, उसके अगले दिन हम लोग समझने वाले हैं मेंडल का नियम। तो आज हम लोग सबसे पहले मेंडल का एक संकर संकरण समझेंगे, द्विसंकर संकर संकरण समझेंगे, तभी बच्चों आगे आप मेंडल के नियम को कर पाओगे। तो अगर आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है और आप लोग मुझे सही से सुन पा रहे हैं तो एक बार मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से चैट में यस लिख दीजिएगा सारे के सारे मेरे प्यारे बच्चे, तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ जी आप मुझे सही से सुन पा रहे हैं। चलिए बच्चों, तो शुरू करते हैं आज के इस सेशन को बिना देर किए हुए। बड़ी आसानी से, बहुत आराम आराम से हम लोग सारी चीजें डिस्कस करेंगे, हर एक पॉइंट को मैं बताऊंगा, कुछ भी नहीं छोड़ने वाला हूं। सभी लोग जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिएगा ताकि और मजा आ जाए। जल्दी से सेशन को सभी लोग लाइक कर दीजिएगा प्लीज। चलिए, तो मेंडल का एक संकर संकरण और द्विसंकर संकरण, पहले तो यही मुझे नहीं पता कि यार ये एक संकर संकरण क्या है, द्विसंकर संकरण क्या है, इनको डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं फिर। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ा। देखो भाई, पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कि आनुवंशिकता क्या होता है, अनुवांशिकी की परिभाषा पढ़ी थी, it means heredity and inheritance, इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। फिर हम लोगों ने उसके बाद ये पढ़ा था कि किस तरीके से मेंडल ने अपना नियम दिया, और फिर उन्होंने बताया कि मटर का पौधा ही क्यों चुना, सम युग्मजी और विषम युग्मजी क्या होते हैं। ये सारे पॉइंट्स हम लोग पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, आपने नहीं देखा है तो जाके देख लेना, वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में पड़ा हुआ है। तो पहला वीडियो ये है, आज का दूसरा वीडियो है। चलिए शुरू करते हैं। मेंडल का एक संकर संकरण व द्विसंकर संकरण। मैं आपको बता दूं कि आपको कहीं से नोट्स वगैरह ढूंढने की जरूरत नहीं है, हर एक पॉइंट यहां पे लिख के लाया हूं, बिल्कुल वैसे ही कॉपी पे लिखना। कोई ऐसा एग्जाम नहीं है जिसमें आपके नंबर कट जाएं, क्योंकि नोट्स बहुत दमदार होने वाला है आज का। तो सबसे पहले हम लोग यही डिस्कस कर लेते हैं कि भाई ये मेंडल का एक संकरण और द्विसंकरण क्या है।
चलो अब आपको पता है कि आपके अंदर बहुत सारे गुण हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, मान लीजिए कोई भी एक ये बच्चा है, ठीक है, मान लीजिए कि कोई भी ये एक बच्चा है, ठीक है, ये कोई भी एक बच्चा है, ठीक है, मान लिया कि हाँ जी ये कोई बच्चा है। इस बच्चे के कान हो सकते हैं कि नीचे से लटके हुए हो, कर्णपाली इनकी लटकी हुई हो, हो सकता है कि इसी तरीके से कोई दूसरा भी बच्चा हो, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, इसी तरीके से कोई दूसरा भी बच्चा हो और जिसके कान लटके हुए ना हो, हो सकता है कि नहीं हो सकता है? तो हमने क्या किया, इसी तरीके का एक और बच्चा लिया। बेटा मैं बहुत आराम से बताने वाला टीचर हूं, आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से पता ही है ये बात। तो एक बच्चा है जिसका हमने मान लिया कि कान कुछ इस प्रकार से है, चिपका हुआ होता है ना कुछ लोगों का कान ऐसे नीचे से, हाँ। तो भाई अगर मैं ये ध्यान में रखूं कि इनका एक गुण कोई ध्यान में रखूं कि हाँ इनके कानों को लेकर मैं बात करूं और इन दोनों के बीच में संकरण कराऊं। संकरण का मतलब है कि ये अगर मेल है, ये फीमेल है, इसका स्पर्म मेल का और इसका फीमेल का अगर मैं बात करूं ओवम, और उन दोनों को मिला के हम लोग निर्माण करें युग्मनज का, यानी एक ऐसी चीज का जिससे एक नया बच्चा बनेगा, तो हम कहेंगे कि हमने एक गुण को ध्यान में रखते हुए कि इनके कानों के बारे में बात की, तो हम कह लेंगे ये एक संकरण होगा। जैसे मेंडल जी ने ये कहा था कि एक लंबा पौधा है और एक बौना पौधा है, ऐसा पिछले वीडियो में बात की थी। एक लंबा पौधे की बात की थी और एक बौने पौधे की बात की थी बच्चों। तो बात समझ में आ गई। अगर मैं कहूं नहीं द्विसंकर संकरण क्या है, वैसे मैं इनकी परिभाषा आगे दूंगा कि द्विसंकर संकरण क्या है। तो चलिए मान लिया कि ये मटर है, आज मैं मटर का पौधा भी लेके आया हूं। मान लीजिए मटर है, मटर का जो बीज है ना, हो सकता है गोल हो एकदम, और हो सकता है कि भैया झुर्रीदार हो, है ना, सूख नहीं जाता जैसे, और गोल होने के साथ साथ ये हरा भी है, और ये झुर्रीदार होने के साथ साथ ये पीला है, अगर हमने ऐसा मान लिया। या हो सकता है हरे होने के साथ पीला हो जाए, या फिर झुर्रीदार होने के साथ हरा हो जाए। तो दो दो गुणों को लिया कि इधर गोलाई को भी देख लिया कि भाई गोला है कि झुर्रीदार है, और एक दूसरा गुण ले लिया कि हरा है कि पीला है। अगर इन दो चीजों को लेके संकरण कराएंगे, दो दो गुणों को साथ में लेकर, तो उसको द्विसंकरण कहेंगे। फिर मन में एक सवाल आया मेंडल जी ने आखिर कितने गुणों की बात की थी? तो पिछले वीडियो में हमने आपको बताया ही था कि सात चीजों की उन्होंने बात की थी। हमने आपको बताया था ना, सात चीजों की बात की थी। तो आज हम उसका एक चार्ट पेपर बना के लाए हैं, सुनते जाइए, वीडियो बड़ा मजेदार है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और सभी लोग वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, सुनते जाइएगा। अब एक संकरण द्विसंकरण क्या है मैंने बता दिया। जब एक गुण को ध्यान में रखकर संकरण कराएंगे तो एक संकरण, और जब दो गुणों को ध्यान में रख के संकरण कराएंगे तो द्विसंकरण। संकरण क्या है? एक नई संतान को जन्म देने का पूरा का पूरा प्रोसेस, या हम कह सकते हैं क्रॉस कराना। बात समझ में आ गई है? चले आगे चले बच्चों। अब हम लोग बात करते हैं कि मेंडल जी ने वो सात कौन-कौन से चीजों को लिया था। कुछ हमारे अंग्रेजी मीडियम के बच्चे इसको देख के थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो उनके लिए भी टेंशन नहीं है, अंग्रेजी में आगे लिखा हुआ है, बात करेंगे, पहले समझते जाओ। अब ये चार्ट पेपर अगर आपने समझ लिया तो समझ लो चैप्टर यूं खत्म चुटकियों में। ये समझ, समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। चलिए देखते हैं। अब इन्होंने क्या किया कि सबसे पहले सात चीजों के बात, बारे में बात की थी। मटर का चीज पौधा मैं लेके आया हूं, टेंशन मत लो। अब इन्होंने क्या किया, एक मटर का बीज लिया जो एकदम गोल था, एकदम गोल था, और एक दूसरा बीज लिया जो झुर्रीदार था। इन्होंने कहा इन दोनों के बीच में संकरण करा दिया। इन दोनों के बीच में इन्होंने क्या करा दिया, संकरण करा दिया। और संकरण कराने के बाद इन्होंने देखा कि यार इससे जो नया वाला बन के आता है पौधा, पौधे का जो बीज है, उसको इन्होंने देखा कि यार ये तो मुझे बिल्कुल गोल और चिकना, चिकना हटा दो, यहां से गोल ही कर लो, यहां गोल ही कर लो, ठीक है, गोल और चिकना होता है, गोल ही कर लो। तो इन्होंने देखा हमको गोल मिलता है। इसका यह मतलब हुआ कि अगर संकरण कराने के बाद जो चीज हमको मिली है वो हमारा निष्कर्ष है। ये पहली पीढ़ी का निष्कर्ष निकल आया, यानी हम बोल सकते हैं कंक्लूजन निकल आया पहली पीढ़ी का। और गोल होता या तो ये, और या तो झुर्रीदार होता, इसके अलावा तो कुछ नहीं हो सकता था ना, या तो गोल होगा या तो झुर्रीदार होगा। और जो इन्होंने कहा गोल है ना, ये इसका प्रभावी लक्षण था, यानी हम बोल सकते हैं अंग्रेजी में डोमिनेंट इनका ट्रेट था। और ये क्या था, अप्रभावी था। बात समझ में आ गई? ये क्या था बच्चों, अप्रभावी था। अच्छा, ये प्रभावी और अप्रभावी शब्द जब आते हैं ना तो हम बड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, हमको समझ में नहीं आता कि आखिर ये है क्या। अब मान लीजिए ये माता जी हैं, ये पिताजी हैं, ये माता जी हैं, ऐसे ज्यादा चढ़ता है इधर, ये पिताजी हैं, ये माता जी हैं, इनके बीच में संकरण हुआ और जो बच्चा जन्म लेता है उसमें देखा गया पिताजी के गुण ज्यादा पाए गए, माताजी के गुण कम है। ऐसा नहीं है कि इसमें नहीं है माताजी के गुण, हैं, पर वो इतने कम है कि जो इनका कोई प्रभाव ही नहीं पड़ रहा है इसके ऊपर, तो ये अप्रभावी हो गए माताजी के गुण, यानी माताजी के लक्षण, और जो पिताजी के लक्षण थे वो प्रभावी हो गए। इसीलिए इन्होंने बोला कि भैया अगर हम बीज के आकार को ध्यान में रखें और गोल और झुर्रीदार बीज का हम लोग अगर संकरण कराएं तो हमको मिल रहा है क्या, गोल बीज। समझ में आ गई ये बात, क्लियर हुआ कि नहीं समझ में आया? ये चार्ट बहुत ज्यादा मदद करेगी, आप आगे कितना भी ज्यादा पढ़ोगे ना बहुत ज्यादा मदद करेगी, कोई बताता नहीं है। टेंथ के लिए इसमें क्या इंपॉर्टेंट है वो भी मैं बताऊंगा अभी, ठीक। जितना टेंथ के लिए इंपॉर्टेंट है ना वो सारा ऊपर ही लिखा है सर ने। ये बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी बात, गोल और झुर्रीदार। अब इन्होंने काम किया, फिर ध्यान से मेरी बात को सुनते जाना और अच्छे से समझते जाना, ठीक है, सुनते जाना और समझते जाना। फिर इन्होंने क्या किया था, आज मैं पेज को लॉक करना भूल गया। अब इन्होंने बच्चों क्या किया कि इन्होंने जो है, क्लास चल रही है ना अच्छे से, कोई दिक्कत तो नहीं? हाँ। अब इन्होंने क्या किया कि एक बीज लिया जो कि कौन से कलर का, पीले कलर का, और एक बीज लिया इन्होंने हरे कलर का। ध्यान से मेरी बात को प्लीज और प्लीज मेरे बच्चों सुनते जाना। एक पीला लिया और उसके बाद एक हरे कलर का बीज लिया, हरे कलर का इस तरीके से बीज लिया। इनके बीच में इन्होंने संकरण करा दिया और इनको जब निष्कर्ष मिला ना, वो ये मिला कि पीले कलर का बीज इनको मिलता है। इसका मतलब है पीला कलर ये जो था इनका, ये इनका क्या था, ये पीला कलर इसका प्रभावी लक्षण है, और जबकि हरा कलर, कलर जो था ना वो इसका अप्रभावी लक्षण है। बोलो यहां तक समझ में आई बात कि यार पीला कलर इनका प्रभावी लक्षण मिला, ओहो पीला कलर इसका प्रभावी लक्षण है और हरा कलर इसका अप्रभावी लक्षण है। ये सब एक्सपेरिमेंट कर करके देखा। बोलो समझ में आ गई बात? सारे करके नहीं दिखाऊंगा, इसलिए जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो करके दिखा रहा हूं, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अब उसके बाद मेरी बात ध्यान से सुनिए, संकरण कराने के पहले इनको कुछ नहीं पता था कि क्या आने वाला है, ये सब रिजल्ट हुए, एक्सपेरिमेंट कर करके देखा इन्होंने, उसके बाद इनको पता चला। आगे चलते हैं, आगे हम लोग डिस्कस करते हैं। अब इन्होंने दूसरा वाला तो बता दिया सर ने। अब देखो क्या हुआ, अब इन्होंने देखा फली का रंग, हरे रंग की फली और पीले रंग की फली, और जब इन्होंने मटर के इस पौधे में जो एक पीले रंग की फली वाला था और एक हरे रंग की फली वाला था, इनके बीच में जब संकरण कराया तो देखा मटर की ज्यादातर फलियां जो थी वो हरे रंग की थी।
इसका यह मतलब हुआ कि हरे रंग की जो इनको फली मिली ना, वो पता चला कि हरा रंग इसका कौन सा गुण था, हरा रंग इसका कौन सा गुण है, ये इनका बच्चों प्रभावी लक्षण है। और जो पीला रंग है ना, वो इनका अप्रभावी लक्षण है। आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? पहला वाला, दूसरा वाला, तीसरा वाला, और उसके बाद ये पांच नंबर वाला, ये बड़े इंपॉर्टेंट है। आपको Class-10 में पांच, ये चारों के बारे में बताया जाएगा। अब फली के आकार में देखा कि फूली हुई, सिकुड़ी हुई, तो इनको फूली हुई मिल गई। अब तने की लंबाई में, अभी कल ही हमने बताया था कि लंबा और बौना अगर दोनों को कराते हैं संकरण तो लंबा लंबा इनको पौधा मिलता है, है ना। फिर उसके बाद पुष्प के रंग पर कि बैंगनी सफेद को कराया तो इनको बैंगनी मिला। फिर उसके बाद पुष्प की स्थिति कछास्थ और शीर्षस्थ, इसका मतलब समझ लो कि बच्चों ये हुआ, ये मटर का पौधा, ठीक। अब जब इन्होंने एक ऐसा पौधा लिया जिसमें यहां पर फूल निकल रहे थे, ऐसा होता ना कि यहां पर फूल निकल रहे थे, और एक ऐसा पौधा लिया जिसके ऊपर यहां पर फूल निकल रहे थे, दोनों को ले लिया इन्होंने, दो पौधों को, और उसके बाद इन दोनों को क्या करा दिया, ऐसे करके संकरण करा दिया कि इसमें ऊपर निकल रहे थे, इसमें बीच में निकल रहे थे, संकरण कराया। फिर इन्होंने देखा कि बच्चों जब ये दोनों का संकरण कराते हैं, पॉलिने इनके बीच में क्रॉस होता है, तो देखा भाई इनको कछास्थ यानी ऐसे मिलते हैं, ऐसे पौधे मिलते हैं जिसमें यहां पर ज्यादा निकलते हैं क्या, फूल, और यहां जब ज्यादा फूल निकलते हैं ना तो फलियां भी ज्यादा होती हैं, क्योंकि ये पार्ट कमजोर होता है इसकी तुलना में और ये वाला मजबूत पार्ट होता है। समझ गए? ये चीजें इन्होंने देखी थी। तो हमारे टेंथ के लिए हमारे पास क्या इंपॉर्टेंट चीज है, सर ने बताया ये चार पॉइंट, बीज का गोल आकार, बीज का रंग, और उसके बाद फली का रंग भी इंपॉर्टेंट नहीं है इतना ज्यादा, तो हमारे पास तीन ही बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बस तीन ही पढ़ लो, और तने की लंबाई। समझ गए? क्लियर हुआ? स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, बड़ी मेहनत के साथ बनाया था वीडियो का ये पूरा पीपीटी, कम से कम लाइक तो कर दो यार। चलो भाई जल्दी से ले लो, अभी बहुत सारे पॉइंट्स के बारे में सर को बात करनी है। सभी लोग सेशन को लाइक कर दो। हाँ, मटर का पौधा सूख गया, अब क्या करे बेटा, कब लेके आए थे और कब है समझ लो, मतलब दो तीन घंटे पहले लाए थे ना इसको। अब इसको जिसको भी लेना है इस इंग्लिश वाला वो भी ले सकते हैं, इंग्लिश वाला भी। चलिए अब हम बात करते हैं कि एकल क्रॉस संकर क्या होता है, ठीक। इसके बारे में हम लोग अभी इसकी डिफिनेशन लेंगे, बिल्कुल टेंशन मत लो। अब हम लोग सबसे पहले काम करते हैं, इसको हम करना शुरू करते हैं फिर, है ना। चलो अच्छा, डिफिनेशन पहले बता देता हूं। देखो, जब एक ही लक्षण को ध्यान में रखते हुए इनके विभिन्न युग युग्म विकल्पी, यानी इसको हम बोलते हैं एलील, क्या बोलते हैं इसको, एलील।
इनके विभिन्न युग्म विकल्पी वाले पौधों में क्रॉस कराया जाता है, तो इसे एकल संकर क्रॉस करते हैं। जैसे पौधे की लंबाई को ध्यान में रख के एक लंबा पौधा ले लें और एक बौना पौधा ले लें। इनको सारे वर्ड आपको समझ में आ गए होंगे, जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा है उनको एलील समझ में नहीं आया होगा। एलील जीन के रूप होते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, ध्यान से मेरी बात को सुनना, जैसे हमने लिखा टी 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 टी, हमने बोला कि दोनों लंबे लंबे हैं, तो इसको अपनी मां से भी लंबापन का गुण मिला है और इसमें पिता से भी लंबेपन का गुण मिला है, तो इसलिए इसका लंबापन जो है ये इसका एक एलील है ये, और एक ये इसका दूसरा एलील है, ऐसे समझिए। ठीक, चले भाई आगे चलते हैं और अब हम समझते हैं कि मेंडल ने एक संकरण का कौन सा प्रयोग किया था। प्लीज और प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिएगा सारे बच्चे। अब ध्यान से देखिए इन्होंने क्या किया था, जल्दी जल्दी से हम लोग आपको समझाने की कोशिश करते हैं, ध्यान से देखना। इन्होंने सबसे पहले एक लंबा पौधा लिया, ठीक है, इन्होंने एक सबसे पहले लंबा पौधा लिया, उसके बाद इन्होंने एक बौना पौधा लिया। क्या किया इन्होंने, एक लंबा पौधा लिया, यहां लिख सकते हो लंबा पौधा, ये हो, इन्होंने लिया लंबा पौधा, और उसके बाद इन्होंने क्या किया, एक बौना पौधा लिया। ध्यान से समझते जाना मेरे प्यारे बच्चों, एक लंबा पौधा लिया और इन्होंने एक बौना पौधा लिया। जो लंबा पौधा था ना वो शुद्ध लंबा था, शुद्ध लंबा था। शुद्ध लंबे का मतलब क्या होता है कि इसमें दोनों एलील जो थे वो टी टी थे, कैपिटल टी, और ये क्या था, शुद्ध बौना पौधा था। इसमें जो दोनों एलील थे वो दोनों स्मॉल टी थे। ध्यान से समझ रहे प्लीज, आ, कोशिश करें। जो शुद्ध लंबा होता है उसके दोनों एलील जो होते हैं वो टी टी होते हैं, कैपिटल टी। टी का मतलब टाल है ना, इसलिए टी टी लिखा जाता है। बहुत सारे बच्चों ने कल कमेंट में पूछा था कि सर दो बार क्यों लिखते हैं। बेटा दो बार इसलिए लिखा जाता है क्योंकि एक इसको इसके माता से मिला होगा और एक इसको इसके पिता से मिला होगा, ऐसे समझिए, है ना, तो इसलिए दोनों टी टी हो गए। ठीक, बौने पौधे के लिए हमने लिखा स्मॉल टी, इसकी मां भी बौनी थी और इसका पिता भी बौना था। समझ में आ गई बात। अब इनके बीच में इन्होंने क्या कराया, क्रॉस करा दिया। जब इन्होंने इसके बीच में क्रॉस कराया तो क्या हुआ, देखो इस तरीके से, ध्यान से समझते जाना मेरे प्यारे बच्चों। क्या किया, एक टी लिया, ये इसका टी लिया, तो यहां पे क्या मिलेगा, टी और टी। इनको क्या मिला, कैपिटल टी और स्मॉल टी। फिर उसके बाद इन्होंने ये वाला टी लिया और इसके बाद ये दूसरा वाला टी लिया, तब भी इनको क्या मिला, टी टी। ये सारी बातें हमने पिछले वीडियो में भी की हैं, इसलिए थोड़ा सा हम स्पीड में चल रहे हैं। उसके बाद ये वाला टी लिया और ये, ये वाला टी लिया। अब इन्होंने देखा कि इसको भी इन, इनसे भी क्या मिला, टी टी। समझ रहे हैं कि प्लीज और प्लीज कोशिश करें कि इससे भी इनको क्या मिला, टी टी। तो ये टी, और ये टी बच्चों, यहां से टी और ये टी। फिर उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों एक ये वाला इनको टी लेना है और एक ये वाला टी लेना है, इससे भी इनको क्या मिला, टी टी। मेंडल जी इसको देखकर थोड़ा हड़बड़ा गए, सोचा ये क्या चल रहा है। इन्होंने सोचा ये क्या चल रहा है। जब इन्होंने रिजल्ट देखा तो इनको ये पता चला कि ये सारे के सारे पौधे तो लंबे लंबे पैदा हो गए भाई। इन्होंने देखा इनकी, इनका एक बौना पौधा एक लंबा पौधा, ये दोनों मिलकर एक ऐसे पौधे का निर्माण करते हैं जो सारे के सारे क्या थे, लंबे थे। चार पौधे इससे बने, चारों के चारों क्या है, लंबे। बात समझिए मेरी बात को कि इन दोनों से मिलकर चार तरीके की चीजें बन सकती हैं और उसके बाद चारों लंबे थे। अब आप पहले सोचिए कि सर चारों लंबे कैसे हो सकते हैं। हम ये नहीं कह सकते कि चारों छोटे थे, ये भी तो कह सकते हैं, कह सकते हैं, लेकिन इनका लंबापन, इनका लंबापन प्रभावी गुण था और बौनापन इनका अप्रभावी गुण था। जैसे अभी हमने पढ़ा था ना कि जब इन्होंने क्या किया था, लंबा और बौना पौधा लिया था तो इनको लंबा पौधा मिला था और लंबा पौधा इनको पहली पीढ़ी में मिला था जो कि उसका कैसा गुण था, प्रभावी गुण था। इसीलिए हम यहां पे आए और हमने देखा कि जब इन्होंने शुद्ध लंबा पौधा लिया, शुद्ध बौना पौधा लिया, तो इनको जो मिला ना वो सारे के सारे लंबे पौधे मिल गए। बात समझ में आ गई। अब हमने क्या किया, ये इन्होंने देखा कि सारे लंबे पौधे हैं, सभी, सभी क्या हैं, लंबे पौधे मिल गए, इनको सभी लंबे पौधे मिल गए। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अब क्या हुआ, इन्होंने सोचा कि यार ये हमको तो सारे लंबे लंबे पौधे मिल गए। अब इन्होंने इसमें से एक और, अभी रुके जाना, आज मैं कुछ नया बताने वाला हूं इसलिए बहुत अच्छे से सुन लेना कि ये, ये कल का वाला रिपीट हो रहा है, ऐसा मत सोचना बच्चों। अब इन्होंने क्या किया, सारे लंबे पौधों में से अब क्या किया, कोई दो पौधे चुन लिए और उनके बीच में क्या करा दिया, परागण करा दिया। ठीक, अभी ध्यान से सुनना, दो चुन लिए और दोनों के दोनों इन्होंने कैसे चुने थे, दोनों के दोनों इन्होंने लंबे चुने थे भाई, क्योंकि लंबे तो मिले ना, दोनों के दोनों इन्होंने लंबे पौधे चुन लिए। ये सभी के दोनों के दोनों लंबे। ये कौन से पौधे थे, ये ऊपर वाले थे और इनके अलील जो थे वो ये थे।
बात समझ में आ गई? इनके एलील क्या थे? ये थे। अब इन्होंने देखा, सुनते जाना मेरे प्यारे बच्चों, इन्होंने देखा कि अब अगर हम टी और ये वाला टी लेते हैं तो टी टी मिलता है, सुनते जाना। और उसके बाद फिर इन्होंने देखा कि अगर हम ये वाला टी और ये वाला टी लेते हैं ना तो हमको टी और टी मिलता है। फिर उन्होंने देखा कि अगर हम ये वाला टी और ये वाला टी लेते हैं तो हमको टी टी मिलता है। और कैपिटल टी हम पहले लिख रहे हैं क्योंकि वो प्रभावी है, है ना। उसके बाद ये भी क्वेश्चन बच्चे पूछ रहे थे कि सर कैपिटल टी आप क्यों लिख रहे हो। फिर उसके बाद ये वाला टी लिया और ये वाला टी लिया तो इन्होंने देखा ये टी और टी मिल गए। ओ बाबा, अभी क्या हो गया कि यार सब में तो एक कैपिटल टी था, इसका मतलब कैपिटल टी का मतलब लंबा पौधा, इन तीनों में कैपिटल टी था और अगर एक भी कैपिटल टी आ गया तो पौधा क्या होगा, लंबा होगा। ऐसा ही किसने कहा था? मेंडल जी ने। तो इसका मतलब ये सारे के सारे जितने पौधे थे ना, ये सारे के सारे जितने थे ना, ये सारे के सारे लंबे थे। सभी के सभी क्या मिल गए इनको? लंबे मिल गए। लेकिन इनको बेचारा एक पौधा क्या मिल गया? बौना मिल गया। और अब यहां पे मेंडल जी का दिमाग और खनखन आया। ऊपर तो इन्होंने सोचा था कि अगर पिताजी लंबे हुए और माताजी बौनी हुई कोई बात नहीं, सारे बच्चे लंबे पैदा होंगे। अब पूरे भारत देश में, पूरे विश्व में सब लंबे लंबे हो गए। इन्होंने सोचा ऐसा तो होता नहीं है, कभी कभी तो बच्चा मापे जाता है, बौना हो जाता है, इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है, चेक करते हैं। फिर उन्होंने आगे पीढ़ी में संकरण कराया, जो आगे वाली पीढ़ी थी, फिर देखा अच्छा अगर दादी जी बौनी थी तो पोता भी क्या आया, बौना आया। क्या अभी आवाज आ रही है? ठीक है, हाँ, कुछ नहीं हुआ था बच्चों, मैं बताता हूं क्या हुआ। लाइट जो है ना वो आई थी, जिसकी वजह से कैमरे में चली गई थी। अभी तो आवाज आ रही है बच्चों ना? आवाज आ रही है बच्चों? ठीक है, डन कर दो एक बार।
ठीक है, ठीक है, ठीक, ओके डन। चलो, तो अभी हमने क्या देखा कि ये शुद्ध बौना था और ये क्या है, ये बौना है, समझ गए? ये शुद्ध बौना है, ये क्या है, ये बौना है। लेकिन अब मैंने ये देखा कि यार ये वाली जो पीढ़ी थी ना हमारी, ये वाली पीढ़ी जो थी वो पैतृक पीढ़ी थी। ध्यान से सुनते जाना बहुत अच्छे से। ये देखा इन्होंने कि ये पैतृक पीढ़ी थी और इस पीढ़ी का नाम, पैतृक पीढ़ी का मतलब समझते हो ना, हमारे दादा परदादा वो वाली है ना, तो ये पैतृक पीढ़ी थी जिसका नाम इन्होंने दिया पी वन। और जो ये वाली पीढ़ी बन के आई ना, जो चार, ये दो दादा बाबा और इससे चार चाचा पापा मिलके सब हुए। अरे यार हम ऐसे बताते तो मजा आता है आप लोगों को। ये जो बनकर आया ना, ये कौन सी पीढ़ी थी, इसको इन्होंने नाम दिया एफ वन पीढ़ी। अब हमारे कुछ बच्चे जो है लगातार पूछ रहे थे कि सर इसका नाम एफ ही क्यों रखा, पैतृक के लिए पी ही क्यों लिया, पैतृक के लिए वो पेरेंट्स रख दिया इन्होंने एफ फॉर फैमिली, ऐसे समझ लो यार, समझो, ठीक है। अब जो ये एफ वन पीढ़ी थी ना, ये अब बन गई पैतृक पीढ़ी, और जिसको इन्होंने नाम दिया कि हाँ ये वाली जो पीढ़ी थी ये हमारी एफ वन पीढ़ी थी और ये वाली पैतृक पीढ़ी थी, और जो ये वाली पीढ़ी बन गई ना, ये अब पैतृक पीढ़ी हो गई। और ये पैतृक पीढ़ी, लेकिन ये कौन सी पीढ़ी है, आगे वाली जनरेशन है, मतलब पी टू, समझ में आ गई बात। और ये जो इससे पीढ़ी और बनकर आई, इसको इन्होंने नाम दे दिया एफ टू पीढ़ी। बात समझ में आ गई क्या? बोलो यहां तक सभी को अच्छे से क्लियर, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा सारे बच्चों को। अब यहां तक बोलो कोई समस्या हो तो बताइएगा, सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा, पिछला वीडियो देखा है तो कोई दिक्कत नहीं है कि शुद्ध लंबा पौधा लिया, शुद्ध बौना लिया, संकरण कराया तो हमको मिल गए सारे के सारे लंबे, लेकिन जब हमने उनमें से दो लंबे ले लिए और उसके बाद उनके बीच में संकरण कराया तो हमने देखा हमको सारे के सारे क्या मिल गए, लंबे मिल गए, और ये हमको मिल गए बौने। परेशान मत हो, सर आपके लिए बहुत कुछ लेकर आए हैं, ये सब मिलेगा अभी, लेकिन पहले इंतजार तो करो, पहले समझा लेने दो बच्चों, बाकी आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अब इतनी सारी चीजें जब इन्होंने देखी तो हम थोड़ा हुए कंफ्यूज, हमको क्या समझ में नहीं आया कि यार ये टीटी होगा तब क्या होगा, जब ये टीटी होगा तब क्या होगा, और ये टीटी मिलेगा तब क्या होगा। पहले टी नहीं लिखना है, स्मॉल टी को पहले नहीं करना है, इसका मतलब ये मत करना, क्यों? क्योंकि जो प्रभावी गुण होता है ना उसको पहले लिख लेते हैं, ठीक। और मेरी बात समझ में आ गई ना मैं क्या कह रहा हूं? हाँ, तो अगर ये हमको मिलेगा तो इसका मतलब है ये रेड लाइन के ऊपर लिख लेना, ये बात हो रही है शुद्ध लंबे की, ये बात हो रही है शुद्ध बौने की, ये बात हो रही है शुद्ध बौने की, और ये क्या बात हो रही है, ये बात हो रही है हमारी किसकी, ये बात हो रही है संकर लंबे की। मतलब इसके अंदर एक ऐसा भी गुण है जो कहीं ना कहीं इसके अंदर बौनापन है, लेकिन वो इतना कम है कि वो प्रभावी ही नहीं है, वो अप्रभावी है, इसके अंदर बौनापन अप्रभावी, इसीलिए हमने उसको संकर लंबा नाम दे दिया। मुझे बताइए क्या आप लोगों को यहां तक कोई समस्या हुई? कोई समस्या नहीं हुई।
अब इतना समझने के बाद आगे बढ़ते हैं और कुछ और चीजों को समझते हैं। हमने पिछले वीडियो में दो चीजों को समझा था। एक चीज हमारी थी जिसका नाम था, आपको स्क्रीनशॉट लेने का शिवम सर पूरा मौका देंगे, आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि हमने आपको बताया था कुछ होता है लक्षण, हमने आपको बताया था जीन प्रारूप और जीन प्रारूप के साथ साथ लक्षण प्रारूप। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, बहुत ज्यादा आता है, इसलिए ध्यान से देखना। लक्षण प्रारूप जिसको अंग्रेजी में कहते हैं फिनोटाइप, और हिंदी में भी हम लोग उसको लिख देते हैं, हम उसको फिनोटाइप। आगे सब अंग्रेजी में लिखा है, आप नोट कर लेना। ये हो गया फिनोटाइप। अच्छा, फिनोटाइप का मतलब क्या होता है? हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जैसे ही बात फिनोटाइप की होगी तुम ये समझ लेना कि रंग रूप आकार जो हमको दिखाई देते हैं, हमको दिखाई दे रहा है कि ये पौधा जो है वो लंबा है, ये चीज हमको दिखाई दे रही है कि ये पौधा लंबा है, हमको ये दिखाई दे रहा है कि ये पौधा बौना है, ये हमको दिखाई दे रहा है। लेकिन हमको क्या नहीं दिखाई दे रहा है? हमको ये नहीं दिखाई दे रहा है कि ये पौधा बौना तो है, ये वाला पौधा बौना तो है, लेकिन इसमें एक एलील ऐसा भी है, सॉरी ये वाला पौधा लंबा तो है लेकिन इसमें एक ऐसा और एलील है जो कहीं ना कहीं हमको दिखाई नहीं दे रहा, वो बौनापन इसका टी, स्मॉल टी मतलब ये कहीं ना कहीं अंदर से बौना है लेकिन मुझे दिखाई नहीं दे रहा। ये उसकी जीन में है कि हाँ अगर आगे चल के ये दूसरे से संकरण करेगा तो कहीं ना कहीं ये ऐसे बच्चे को पैदा करेगा जो बौना हो सकता है। और आगे चल के देखिए वही हुआ, इसके जीन में वो चीजें थी जो आगे चल के एक नया बच्चा पैदा कर सकती थी जो बौना होता, और देखो आगे वही हुआ। और सोच कर देखिए अगर ये बेचारा टीटी होता तो साले को कोई भी ये मिल जाता, लेकिन कोई भी इसको बौना नहीं कर पाता। अगर ये टीटी कैपिटल होता तो बगल में कोई भी होता ना, बौना पैदा ही नहीं होता, हमेशा लंबा पैदा होता। समझ में आ रही है मेरी बात? इसलिए हम बोल सकते हैं, सॉरी मेरे मुंह से एक गलत वर्ड अभी निकल गया तो उसके लिए सॉरी बच्चों। ये टीटी और ये टीटी समझ गए, फ्लो में चले गए थे सर। अच्छा, अब लक्षण प्रारूपिक अनुपात की बात करते हैं। लक्षण जो हमको दिखाई दे रहा है यानी कि लंबा और अनुपात बौना, हम यही तो देख रहे हैं ना कि लंबा और अनुपात बौना। मुझे पता चला कि इसमें हमने देखा जो हमको लास्ट में रिजल्ट मिला वो हमको क्या मिला कि देखिए तीन लोग लंबे थे और एक लोग बौने थे, तीन लोग लंबे थे और एक लोग बौने थे। ये हमको कौन से पीढ़ी पीढ़ी में मिला? एफ टू पीढ़ी में। और ये बातें आपको कोई नहीं बताता, ये आपको कोई बताता है क्या? बोलो कि एफ टू पीढ़ी लिखना जरूरी है।
अगर हम इसको F1 पीढ़ी देखेंगे ना तो सारे के सारे लंबे हैं। उस समय अनुपात चारों के चारों लंबे हैं, कोई बौना नहीं है, चार अनुपात जीरो का अनुपात है। ये F1 पीढ़ी में है, ये लिख लेना यहीं पे बगल में कि F1 पीढ़ी में चार लोग लंबे, कोई बौना नहीं है। लेकिन F2 पीढ़ी, लेकिन एग्जाम में F2 ही पूछा जाता है, लेकिन जान लो, जान लो जरूरी है, ठीक है। आ रही मेरी बात समझ में? इसको जानने की फिलहाल ज्यादा जरूरत नहीं थी, ये नहीं पूछा जाता है, लेकिन फिर भी सर ने बता दिया। अच्छा, अब जरा हम इनका जीन प्रारूपिक अनुपात देखते हैं। जीन प्रारूपिक अनुपात या जीन प्रारूप अनुपात, जिसको हम बोलते हैं जीनोटाइप। क्या बोलते हैं बच्चों जिसको हम जीनोटाइप बोलते हैं? ध्यान से सुनते जाना। अच्छा सर, ये जीनोटाइप क्या होता है? जो दिखाई नहीं देता। हमको इन लोगों में क्या पता चल रहा है? अगर हम इसको ध्यान से देखें तो हमको यह पता चल रहा है कि यहां पे हमारे पास तीन तरीके के गुण हैं। या तो शुद्ध लंबा है, या तो शुद्ध लंबा है, और या तो संकर लंबा है। ध्यान से देखते जाना, या तो संकर लंबा है और या तो, या तो बच्चों शुद्ध लंबा है, वहां जगह नहीं है तो नीचे लिख रहा हूं, ठीक है। या तो शुद्ध लंबा है, या तो संकर लंबा है, और या तो बेचारा ये शुद्ध बौना है। बोलो यहां तक बेटा कोई प्रॉब्लम हुआ क्या? भाई तीन ही गुण तो हमको तीन ही चीजें तो मिल रही हैं, इसके अलावा कुछ मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा। इसका यह मतलब है शुद्ध लंबे कितने लोग मिले? ये एक, देखो एक लिखा सर ने, शुद्ध, शुद्ध लंबे के बाद संकर लंबे कौन मिले? एक ये संकर लंबा है, एक ये संकर लंबा है, वहां देख लो सब लिखा गया है। इसका मतलब यहां हम लिखेंगे दो। और शुद्ध बौने कितने मिले? ये बेचारा मिला। इसका मतलब इनकी जीन में हमको ये चीजें नहीं दिखाई दे रही थी, है ना। जैसे हमने बात की, हम एक चीज अब तुमको बताते हैं, सुनते जाना। अब एक ऐसी चीज बता रहे हैं जो आपको कोई नहीं बताएगा, पहले स्क्रीनशॉट लो जल्दी से। मैं ये चीजें क्यों बोलता हूं कि ये आपको कोई नहीं बताएगा, क्योंकि लोग ऐसे वर्ड्स का यूज करते हुए शर्माते हैं यूट्यूब पर कि हमारी कहीं बेइज्जती ना हो जाए। हम तो ओपनली बताते हैं। सुनो मेरी बात, जैसे आपके स्कूल में दो बच्चे हैं, दोनों लंबे, लंबा लंबा, लेकिन हो सकता है ये टीटी वाला हो, कैपिटल टी कैपिटल टी। समझने की कोशिश करें मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से सुनना बच्चों।
देखो दो लोग हैं, एक कैपिटल टी, कौन वाला कैपिटल टी है सर? ये कैपिटल टी कैपिटल टी और ये कैपिटल टी स्मॉल टी। ध्यान से देखिए, हमारी रेखाएं ना देख लेना कि कब होगा ब्याह। देखो एक कैपिटल टी एक कैपिटल टी स्मॉल टी। अब होगा क्या, ये शुद्ध लंबा है, आगे के जनरेशन में ये जितने भी बच्चे पैदा करेगा वो सारे के सारे लंबे पैदा करेगा। समझने की कोशिश करें, मेरी बात ध्यान से समझिए। और ये क्या है, ये बच्चों क्या है, शुद्ध लंबा नहीं है, संकर लंबा है। इसके बच्चे बौने भी पैदा हो सकते हैं, लेकिन क्या दोनों लंबे हैं ना, तुम उनके अंदर जाके तो नहीं देख सकते कि तुम लंबे बच्चे पैदा करोगे, तुम छोटे बच्चे पैदा करोगे, नहीं जाके देख सकते ना, ये चीज हम देख नहीं सकते। तो ये क्या है, जीन प्रारूप। हम तो ओपन होके बताते हैं सारी चीजें कि ये जब आगे जनरेशन में बच्चे पैदा करेगा तो लंबे लंबे करेगा, और जब ये जनरेशन में आगे बच्चे पैदा करेगा तो ये कैसा करेगा, बौने बच्चे भी पैदा कर सकता है, क्योंकि इसके अंदर टी एक स्मॉल दिख रहा है बच्चों। समझ में आई बात? ये हुआ जीन प्रारूप जो हमको दिखता नहीं, जो हमको दिखता नहीं लेकिन होता है। ये थी कहानी आज की। तो अभी खत्म नहीं हुआ है, आगे फिर आगे डिस्कस करेंगे। चलो स्क्रीनशॉट ले लो सारे। समझ में आया? ठीक, कि हो सकता है मेरी मां का ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव हो, मेरे पिता का ब्लड ग्रुप बी पॉजिटिव हो, लेकिन हम बी पॉजिटिव के साथ साथ हो सकता है कि पिताजी का बी पॉजिटिव प्रभावी हो लेकिन ओ पॉजिटिव अप्रभावी हो। तो अब पिताजी के जो बच्चे पैदा होंगे वो बी पॉजिटिव होने के पूरे पूरे चांस हैं। समझ में आई बात? ये होता है। चलो अभी इसके बारे में बात नहीं करते, सब हायर क्लास में जाके पढ़ने को मिलेगा। ये आपको नोट करना है, जितना बताया वो सब लिखा है, पहले से लिख के लाया हूं कि मेंडल ने निष्कर्ष निकाला। पेपर में कैसे लिख के आएगा? पेपर में लिख के आएगा कि मेंडल का एक एकल संकरण क्रॉस क्या है, ये बारे में बताना है आपको, फिर ये पूरा बना के दिखाना है, ये सारी चीजें लिखनी है, उसके बाद ये लिखना है। पर ये हमने जानबूझकर यहां पे लिख दिया है और इसमें आप लंबा बौना और वो सारी चीजें लिख लेना ऐड करके पीछे वाले। मेंडल ने एक मटर के लंबे पौधे को लिया था और एक बौने पौधे को लेकर संकरण कराया था, और इन्होंने देखा कि जब शुद्ध लंबे होते हैं तो ये होता है, जब शुद्ध बौने होते हैं तो ये होता है। इनके बीच में जब संकरण कराया तो देखा एफ वन पीढ़ी में सारे के सारे लंबे थे, जैसा कि आप यहां देख सकते हो सारे लंबे पैदा हुए। फिर आगे चले, इन्होंने कहा कि जब एफ वन पीढ़ी से प्राप्त पौधों के बीच में इन्होंने परागण कराया तो फिर इन्होंने देखा कि एफ टू पीढ़ी में लंबे भी पैदा हो गए, बौने भी पैदा हो गए। यार ये पैदा वर्ड में क्यों यूज कर रहा हूं, उत्पन्न कहूंगा तो आपको कठिन लगेगा, पैदा कहूंगा तो यहां घुसेगा इधर, ठीक। सो एफ वन पीढ़ी से प्राप्त पौधों के बीच स्वपरागण कराया तो एफ टू पीढ़ी में लंबे और बौने दोनों प्रकार के पौधे जो है पैदा हो गए।
लक्षण प्रारूप अनुपात फिनोटाइप ये था इनका, और जीन प्रारूप अनुपात इनका जीनोटाइप ये था। समझ में आ गई बात? अब यहां से हम आपकी एक मिनट कमेंट देखेंगे और उसके बाद अब हम द्विसंकरण की तरफ बढ़ेंगे, ताकि एक सेकंड में रिलैक्स कर लूं, अ, सारे बच्चों, बहुत देर से इतना हो गया। बहुत बढ़िया, very good very good very good. क्या मेरे प्यारे बच्चों यहां तक समझ में आया? जल्दी से बता दो सारे बच्चे, क्या यहां तक आप लोगों को जितना मैंने बताया कोई समस्या हुई क्या? सर एलील क्या है? बेटा एलील पिछले वीडियो में जाके पढ़ लो, ये एक जीन का रूप होता है जिसको जोहानसन जी ने बताया था 1905 में, पिछले वीडियो में जाके देखिए। आज के बाद बायो में इतने बच्चे जो 256 लोग देख रहे हो ना वीडियो, डिजर्व नहीं करता 256, 500 लोग होते तब भी इस, इस वीडियो की वैल्यू बहुत ज्यादा है, तुम्हें पता है। लेकिन मुझे पता है कि कहीं से बायो पढ़ के आए होंगे, लेकिन ये जो जिस तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूं ना, कहीं मिलने वाला नहीं है, क्योंकि हम बिल्कुल देसी लैंग्वेज में हर एक चीज को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, चलिए, okay, so thank you so much. चलिए आगे चलते हैं। हाँ, अब जैसे एक बच्चा पूछ रहा है कि सर क्या एफ थ्री, एफ थ्री पीढ़ी नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है बेटा, एफ थ्री पीढ़ी भी हो सकती है। फिर सारे लंबे, अब इसमें से सारे लंबे लेंगे, अब ये वाला अगर इसके साथ संकरण करेगा तो कुछ हो सकता है बौने हो, मेरी बात समझिए, कुछ बौने पैदा होंगे, फिर ये इसके साथ करेगा तो सारे लंबे होंगे, आगे की कहानी बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी, वो भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अच्छा, ये अगर इसके साथ संकरण करेगा तो क्या करेगा भाई? टीटी प्रभावी लक्षण है ना, सारे के सारे लंबे पैदा करेगा। इधर इसके साथ ये, ये इसके साथ मिलेगा तो अभी आपने देख ही लिया है, ये इसके साथ मिलेगा तो तीन लोग बौने होंगे और एक लोग लंबा होगा, समझ गया। लेकिन वो कहानी नहीं है, आपको इतना नहीं पढ़ना। चलिए अब आगे चलते हैं और मेरे प्यारे बच्चों अब हम समझते हैं कुछ और। अब हम समझते हैं मेंडल जी ने द्विसंकरण क्रॉस किस तरीके से कराया था। अब सुनते जाना मेरे प्यारे बच्चों, इधर शिवम सर हैं, देखो क्या किया, ये कॉन्फिडेंस लाना जरूरी है अपने अंदर। इन्होंने क्या किया, एक मटर का बीज लिया जो कि गोल था, इन्होंने गोल बीज लिया और गोल बीज लेने के साथ साथ एक इन्होंने झुर्रीदार बीज के बीच में संकरण नहीं हो सकता ना, पौधे को इन्होंने पौधे से नया बीज उत्पन्न किया और उनके बीच में अंतर देखा। समझिए, बीज में संकरण नहीं होगा, ठीक। तो ये गोल हो गया और ये हो गया झुर्रीदार।
अब इसको समझ लेना, ये भी बहुत, ये थोड़ा कठिन है, लेकिन मैं, मुझे पता है कि मैं बताऊंगा आपको क्लियर समझ में आएगा। और ये हो गया झुर्रीदार बीज, ठीक। ये इन्होंने गोल गोल मटर का बीज लिया और ये इन्होंने झुर्रीदार लिया। ये झुर्रीदार है, मैं झुर्री लिख देता हूं। झुर्री को अंग्रेजी में कहते हैं रिंकल्ड, और ये गोल्ड है, गोल है, इसको हम बोल सकते हैं स्मूथ, बहुत चिकना चिकना, स्फेरिकल बोल दो, स्फेरिकल स्मूथ या चिकना बोल दो, सही है, ठीक। अब इन्होंने देखा कि दो पौधे लिए, उसमें से एक गोल और एक से झुर्रीदार मटर के बीज हो रहे थे। जैसे आप लोग देखते होंगे कि ये मार्केट में मिलता है, बहुत अच्छा होता है, एक मटर का बीज एक होता है, बहुत झुर्रीदार देसी वाला टाइप का बोला जाता है, ठीक, समझ गए बात। अब इन्होंने कहा कि जब गोल और झुर्रीदार इन्होंने कराया, इनके बीच में संकरण, तो इनको जो मिला रिजल्ट मिला था, आप इनका रिजल्ट देखिए। इन्होंने एक जो है गोल लिया था और उसके बाद झुर्रीदार लिया था, तो इनको गोल ही मिला था। क्या मिला था? गोल, और उसके बाद झुर्रीदार लिया। तो देखा गया कि यह पहले समझना जरूरी है कि क्या मिलेगा रिजल्ट। तो इनको जो मिला वो गोल मिला, यानी कि हम कह सकते हैं कि इनका गोलापन जो था वो प्रभावी लक्षण था। ध्यान से सुनिए, नहीं तो आपको दिक्कत होगी। ये इनका प्रभावी लक्षण था, इसको नीचे नोट कर लेना, ये इनका प्रभावी लक्षण था बेटा। और इसके बाद ये इनका अप्रभावी लक्षण था, ये इनका अप्रभावी लक्षण था। और ये तो इनका निष्कर्ष था, इनका निष्कर्ष था, इनकी पीढ़ी का निष्कर्ष था, है ना। ये इनका निष्कर्ष जो है पहली पीढ़ी का यही मिला था, ठीक। यानी इनका ये डोमिनेंट ट्रेट था, ये इनका रेसेसिव ट्रेट था, ठीक। फिर उन्होंने क्या किया, इन्होंने इसी तरीके का एक और बीज लिया जो कि क्या था, पीले कलर का था। और फिर इसके बाद इन्होंने एक हरे कलर का बीज लिया, पीले लिया और उसके बाद फिर हरे कलर का बीज लिया, है ना। ये इन्होंने पीला लिया, ये नोट डाउन कर लेना, और एक हरे कलर का बीज लिया। उसके बीच में जब इन्होंने संकरण कराया तो इन्होंने ये देखा कि इनको जो है पीले और हरे के बीच में जब ये संकरण कराते हैं, यानी कि क्रॉस कराते हैं, तो इनको पीले कलर का मिलता है। अब देखिए, ये जानना बहुत जरूरी है कि इन्होंने देखा बीज का रंग, और बीज के रंग के साथ साथ इन्होंने देखा कि भाई ये पीले कलर का है, ये पीला है, ये हरा है, और हमको पीला मिलता है। ये टेबल नहीं याद होगी तो आगे सब भूल जाओगे, कुछ आपको समझ में नहीं आएगा। कम से कम तीन चीजें याद रखो, प्रभावी और अप्रभावी, ये चीजें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी, ठीक। अब इन्होंने देखा ये इनका प्रभावी लक्षण था, तो ये भी क्या था इनका, ये इनके प्रभावी लक्षण थे, और ये इनका अप्रभावी लक्षण था, है ना, और ये इसका निष्कर्ष था।
समझ में आ रही बात? क्लियर हुआ आप लोगों को? बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, मुझे नहीं लगता कि एक परसेंट कोई भी समस्या हुई होगी। ठीक है, यहां तक एक बार जल्दी जल्दी से सारे बच्चे मुझे बता दो, फिर मैं आगे चलूं। जल्दी से आगे चले हम लोग। चलिए, अब इन्होंने क्या किया, दो गुणों को ध्यान में रखा। पहला गुण इनका जो था, इन्होंने गोल और हरा लिया, गोल और हरा। अब ध्यान में यह रखना है कि पीला और गोल ये प्रभावी लक्षण है, पीला और गोल प्रभावी है, झुर्रीदार और हरा अप्रभावी है। ये माइंड में इधर होना चाहिए, ठीक। इसके बाद इन्होंने इनके झुर्रीदार और पीले और बीजों वाले पौधों में क्रॉस कराया था। किसको ध्यान में रखा? गोल और हरे, झुर्रीदार और पीले बीजों वाले पौधों में क्रॉस कराया था और फिर देखा था इन्होंने क्या इनको मिला था। समझ में आ रही बात? चलिए अब हम आगे डिस्कस करते हैं, नए पेज पे जाते हैं। जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से आगे चले। ले लिया स्क्रीनशॉट? चलो ले लो, ले लो भाई जल्दी से स्क्रीनशॉट, ठीक है। चलो हम्म, अब देखो इन्होंने क्या किया। इन्होंने सबसे पहले एक इस तरीके से गोल और पीला बीज लिया। यह क्या था? पीला भी था और गोल भी था। इसका मतलब यहां ध्यान से सुनना मेरी बात, गोल के लिए, गोल के लिए हम ले रहे हैं, आ, गोल के लिए हम ले सकते हैं कैपिटल, नहीं नहीं, गोल और झुर्रीदार, एक मिनट रुक जाओ, झुर्रीदार, पीला और आ, हरा, ठीक, समझने की कोशिश कीजिए। पीले के लिए हम कैपिटल वाई ले रहे हैं और झुर्री जो हरा कलर है इसके लिए हम स्मॉल वाई ले रहे हैं। जो गोल है, गोल के लिए हम कैपिटल आर ले रहे हैं और झुर्रीदार के लिए हम स्मॉल are ले रहे हैं। बात समझ में आ गई? गोल के लिए हम कैपिटल आर, झुर्रीदार के लिए ये। अब आप ये मत बोलना कि सर हरे के लिए जी ले लीजिए, ऐसा नहीं बोलना, क्योंकि बेटा हाँ, फिर आपको समझ में नहीं आएगा सारी चीजें, ठीक है। इसलिए ध्यान से वहां पे सुन लो मेरी बात। जो प्रभावी है, याद रखना, मैं प्रभावी वाले में स्टार लगा देता हूं, ये प्रभावी है और ये प्रभावी है, ये प्रभावी नहीं है, ये प्रभावी नहीं है। अब आपको पूरा टॉपिक समझने में बड़ी मजा आएगी। इन्होंने क्या किया, एक पीला और गोल लिया। ये क्या हुआ, पीला और गोल, पीला भी था गोल भी था। फिर उसके बाद एक झुर्रीदार भी लिया इन्होंने, है ना, इन्होंने एक दूसरा लिया ऐसे ही। अब मैं कलर यूज नहीं करूंगा बेटा, कलर में बहुत ज्यादा दिमाग मुझे लगाना पड़ रहा है, ध्यान से समझने की कोशिश करना। हरा और झुर्रीदार, इनके बीच में इन्होंने संकरण करा के देखा क्या होता है। ध्यान से देखना, इन्होंने पीला और गोल लिया, पीला और गोल, पीले के लिए अभी हमने कलर बताया था कि आपको वाई लेना पड़ेगा, तुमने मान लिया ये वाई है, इसको हम दो बार क्यों लिख रहे हैं हम आपको बताते हैं अभी। इनको दोनों चीजें अपनी पहले वाली पीढ़ी से मिली हैं, ठीक। और ये हम गोल के लिए क्या ले रहे हैं, कैपिटल आर, और गोल इनका प्रभावी था, प्रभावी वाले के लिए कैपिटल। हरा कलर यानी कि हम हरे के लिए स्मॉल वाई ले रहे हैं और झुर्रीदार के लिए हम स्मॉल are ले रहे हैं। बात समझ में आ गई, किसी को कोई दिक्कत नहीं, यह समझ में आई बात। अब मुझे क्या करना है, इनमें से मुझे इनको क्रॉस करा के देखना है क्या होगा, ठीक। तो देखिए हम मान लेते हैं कि दो दो बार इसलिए लिखा कि इनके, इनका गोलपन जो था इनके पिताजी से भी मिला था और माताजी से भी मिला था। अब इसके बाद हम मान लेते हैं कि इनका पीलापन एक गुण है जिसको हमने वाई मान लिया, और गोलापन यानी कैपिटल आर इनका एक लक्षण है, इसको हमने एक एक चीज दे दी ताकि दो बन जाए कम से कम। यहां से हमने इसको स्मॉल are लिया और इसके बाद इसको स्मॉल वाई लिया। समझने की प्लीज और प्लीज कोशिश करें मेरे प्यारे बच्चों। अब उसके बाद इनके बीच में जब इन्होंने संकरण कराया, ऐसे ऐसे इन्होंने संकरण कराया, तो इन्हें पता चला कि जो हमें मिलता है, जो हमें मिल रहा है, आपको पता है कि यह भी प्रभावी है और यह भी प्रभावी है। इसका मतलब इससे जो भी मिलेगा वो हंड्रेड परसेंट पीला और गोल ही होगा। क्यों? सोचकर देखिए एक बार, दिमाग लगाइए कि पीला और गोल था, हरा और झुर्रीदार था, इनके बीच में अगर संकरण हम कराएं, ध्यान से सुनिए, तो आर वाई और आर आर, कैपिटल आर, ये Y, small R small Y, यही तो मिलेगा। ये capital R capital R capital Y small R small Y, यही मिलेगा। और मुझे पता है कि इनका कैपिटल आर यानी गोलापन और वाई इसका मतलब येलो कलर इनका प्रभावी गुण है। इसका मतलब जो ये बीज मिलेगा वो हंड्रेड परसेंट पीला और गोल ही होगा। समझिए मेरी बात, ये कैसा मिला इनको? पीला और गोल मिला।
पीला और गोल मिला। बोलो यहां तक मेरे किसी बच्चे को कोई समस्या हुई? ठीक है, ओके डन। हाँ कर लो बातें, कर लो कर लो कर लो, तुम लोग बातें कर लो, है ना। तो ये इनको ये मिला। यहां तक आप लोगों को समझ में आई बात। इसको इन्होंने नाम दिया कि हाँ ये मेरी P1 पीढ़ी थी, इसको इन्होंने नाम दिया P1 पीढ़ी। दिख रहा है ना कैमरे में P1 दिख रहा है कि नहीं? हाँ, इन्होंने इसका नाम दिया P1 पीढ़ी। और इसके बाद इससे जो ये यहां पे बन के आया इसको इन्होंने नाम दिया F1 पीढ़ी, यानी ये पहली पीढ़ी थी। बात समझ में आ गई? यहां तक तो किसी बच्चे को कोई समस्या नहीं होगी। ये इन्होंने देखा। अब मुझे बात बताओ, अब हम अगर इनके आगे और संकरण कराना चाहें तो क्या हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। अब इन्होंने क्या किया, इनसे चार चीजें इन्होंने छांटी। कैसे छांटी? इनके सभी के ग्रुप बनाए। यहां से देखिए क्या किया इन्होंने। अब यहां आपको नोट डाउन किया करना है, ये सारी चीजें मैं आपको अभी दिखाऊंगा आगे, टेंशन बिल्कुल भी मत लो। यहां तक तो सभी को समझ में आ रहा है। अब अगर हम ध्यान से देखें तो हम कैपिटल आर, एक बार कैपिटल आर और उसके बाद कैपिटल आर और कैपिटल वाई ले सकते हैं, कैपिटल आर स्मॉल वाई ले सकते हैं, उसके बाद स्मॉल आर कैपिटल वाई ले सकते हैं और स्मॉल आर स्मॉल वाई ले सकते हैं। अब इनका मतलब समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ध्यान से सुनिएगा तभी समझ में आएगा। ठीक, इन्होंने चार तरीके के बनाए। अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ये क्या है, ये गोल है और गोल होने के साथ साथ पीला है। ये आपको कोई बताएगा ही नहीं। अगर हम इसको ध्यान से देखें तो कैपिटल आर का यही मतलब है कि हाँ ये गोल है, और स्मॉल आर का वाई का मतलब है, वहां देख लो कि ये हरा है, कंफ्यूज मत होना, ये गोल और हरा है। ठीक, एक काम करते हैं, इसको और थोड़ा छोटा कर देते हैं। बच्चों बहुत प्यार के साथ समझो, बहुत मेहनत के साथ आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, इसलिए बहुत अच्छे से समझ लो। मेरा इसमें कोई फायदा नहीं, इतना मैं अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहा हूं। गोल और गोल होने के साथ साथ ये कैसा है, आ, पीला है।
गोल और पीला है। अगर मैं इसको देखूं तो कैपिटल आर का मतलब गोल है और स्मॉल are का मतलब हरा है, है ना। फिर स्मॉल are का क्या मतलब है, अभी हमने देखा था झुर्रीदार, है ना। वाई कैपिटल I का मतलब है कि ये हमारा जो है कैपिटल वाई का मतलब है, हम यहां झुर्री लिख देते हैं, बाकी तुम समझ जाना, झुर्रीदार और ये पीला, कैपिटल वाई का मतलब पीला। और स्मॉल are का मतलब है, मेरे वीडियोस बड़े जरूर होते हैं लेकिन कॉन्सेप्ट की कोई कमी छोड़ता नहीं हूं बच्चों अपनी तरफ से। झुर्रीदार और स्मॉल वाई का मतलब क्या है कि ये हरा है। और चार ग्रुप के अलावा क्या और कोई बन सकता है? सच बता दो यहां तक। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, सब, सब लोग अच्छे से समझ रहे हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ठीक, इतना करने के बाद अच्छा ये ग्रुप इन्होंने क्यों बनाए, ये ग्रुप इन्होंने क्यों बनाए, समझने की कोशिश करें। जब इनको पीला और गोल वाला इनको ये बीज मिला था तो इसमें इनका पीलापन तो प्रभावी था, गोलपन भी इनका प्रभावी था, लेकिन कहीं कहीं ना इनके जीन में कुछ ऐसी चीजें छुपी थी जो हमारे लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी। सर क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी बताइए एक बार। प्रॉब्लम ये क्रिएट कर रही थी कि इनका जो पीलापन था वो तो प्रभावी था, लेकिन इनका हरापन अप्रभावी था। इनकी जीन में हरापन था लेकिन वो अप्रभावी था, बाहर नहीं दिख रहा था। तो इसका मतलब अगर इसी बीज को हम खेत में डाल दे जाके और उससे एक नया हम लोग मटर का पौधा बनाएं, नया मटर का पौधा बनाएं, और इसी बीज को हम अपने खेत में डाल दें और नया पौधा बनाएं, तो हो सकता है कि उसमें क्या हो कि जो भी बीज तैयार हो, हो सकता है उसके पीले, उसका पीला कलर हो, या हो सकता है उसका हरा कलर हो, समझिए, या हो सकता है वो झुर्रीदार हो, क्योंकि हो सकता है वो गोलाकार भी हो। ऐसा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर है, क्योंकि इनकी जीन में हरा कलर भरा पड़ा है। समझिए, हरा कलर भरा का मतलब है कि इनकी जीन में ऐसी ऐसी चीज है जो आगे चल के हरे मटर को पैदा कर सकती है, या फिर हरे मटर का मतलब हरे बीज वाले, और या फिर पीले वाले, और या फिर गोल या झुर्रीदार। समझ में आई बात? इसीलिए ये चार चीजें छांटी गई कि इसके अलावा या तो खेत में जो पेड़ होगा उसके बीज गोल और पीले होंगे, या तो गोल और हरे होंगे, या तो झुर्रीदार और पीले होंगे, या तो झुर्रीदार और हरे होंगे। बोलो यहां तक समझ में आई बात? किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब हम जो चीज बताने जा रहे हैं वो, वो इंपॉर्टेंट है, अब जो यहां बनाने जा रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलो अब ध्यान से सुनना और समझना बहुत अच्छी तरीके से, क्योंकि अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज हम जो है यहां पर डिस्कस करने जा रहे हैं। इसी पेज पे डिस्कस कर दें तो ज्यादा ठीक रहेगा हमारे हिसाब से। और इनको उठा के छोटा करके हम यहां कर देते हैं ताकि अभी ये हमको जरूरत पड़ेगी फिर से, है ना।
ठीक, अभी समझने की पूरी कोशिश कीजिएगा, हम अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ने वाले हैं और तुम लोग बस केवल अब इसको समझते जाओ कि शिवम सर क्या कर रहे हैं और देखते जाओ। समझना अब जो खेल करने जा रहे हैं सर ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एक काम करते हैं, इस गोल बीज को, जो गोल और पीला है, गोल और हरा है, झुर्री और पीला है, झुर्री और हरा है, इन सबको पापा बना लेते हैं, नर युग्मक मान लेते हैं इनको। चलिए मान लेते हैं भाई कि ये आर है, हमने मान लिया कि ये आर और वाई है, है ना। इसको हमने मान लिया कि आर और स्मॉल वाई है, हमने मान लिया कि आर और आर है, आर और कैपिटल वाई है, हमने मान लिया आर और स्मॉल वाई है, है ना। इसी तरीके से इनको हम लोग मान लेते हैं ये मादा युग्मक है, इनको मादा युग्मक मान लेते हैं। ठीक, काम करते हैं, इसको यहां से हटाते हैं, ऐसे ऐसे लिखते हैं। ये हमने मान लिया कि आर और कैपिटल वाई, इसको मान लिया हमने आर और स्मॉल वाई। बेटा बहुत प्यार के साथ आपको समझा रहा हूं, इसलिए बहुत प्यार के साथ समझो, कोई बातें नहीं। ठीक, अब बात समझ में आ गई। अब यहां पर हमने लिखा कि ये जो है ना वो नर युग्मक है। मान लिया हमने कि इधर जो सर ने लिखे हैं वो नर युग्मक है, ऐसे लिख देना, ये नर युग्मक है। और मैं आपको बता दूं कि नर युग्मक के लिए एक चिन्ह बनाया जाता है और उस चिन्ह को तुम पेपर में बना के आओगे, एग्जामिनर और मजेदार और जो है आपसे खुश हो जाएगा, कहेगा अच्छा बच्चा बड़ा दिमागी है। तुम बना के चले आना ऐसे और उसके बाद ऐसे, ये दिखाता है नर युग्मक को। ठीक, समझ गए। और इसी तरीके से मादा के लिए भी होता है, अगर हम मादा के लिए दिखाना चाहें तो मादा के लिए भी सेम ऐसा ही है। मादा के लिए क्या होता है, ऐसे ऐसे, बीच में ऐसे लाइन, ये मादा के लिए। इन चिन्ह, इनको हम ना आपको बहुत अच्छे से दिखा देते हैं। चलो ये देखो, बना लो अपनी कॉपी पे कि ये है नर युग्मक के लिए चिन्ह बना दिया जाता है और ये चिन्ह बना दिया जाता है मादा युग्मक। मैं आपकी हर एक चीज का ख्याल रखता हूं कि कोई चीज छूटने ना पाए। स्क्रीनशॉट ले लो। चले, तो इधर हमने क्या किया, इधर तो हमने नर युग्मक ले लिए और इधर हमने मादा युग्मक ले लिया। मतलब हम इनको अगर अंग्रेजी में बात करें तो हम बोल सकते हैं इधर हमारे पास मेल गैमेट है और इधर फीमेल गैमेट है। इन दोनों से मिलकर अभी जायगोट बनाने की कोशिश करेंगे। ये कौन है? मादा युग्मक।
ऐसा हमने मान लिया। समझ में आ रही है मेरी बात? अब उसके बाद फिर से समझो, जब ये टेबल बना दी, ये दोनों मिलकर क्या बनाएंगे सोच कर देखिए। कैपिटल आर कैपिटल वाई, इस टेबल को भरते हैं और देखते हैं क्या होगा। Capital R capital Y, capital R capital R capital Y capital Y, ठीक, वही कैंची गुणा समझो गणित के टीचर, है ना, इसका इससे गुणा। <laughs> So capital R capital capital R capital R और कैपिटल वाई और स्मॉल वाई, यही होगा ना। अब इसका इससे गुणा तो capital R capital R small R capital Y capital Y, समझ हमारी ये बात। अब उसके बाद इसका इससे गुणा तो capital R small R capital Y और स्मॉल वाई, ध्यान से सुनो, capital R capital Y small R small Y. आ रही मेरी बात सुनिए। अच्छा, आपको अगर इसमें कंफ्यूजन हो तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि कैपिटल आर वाई फिर ऐसे करके लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। आर वाई फिर आर वाई ऐसे करके भी लिख लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक। अब उसके बाद इसका फिर इसके साथ होगा ना, इसका होगा इसके साथ, तो capital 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 small, capital capital small capital small, है ना। फिर इसका इसके साथ होगा कैपिटल कैपिटल, अभी इसमें कैपिटल कैपिटल ही आएगा, है ना, कैपिटल कैपिटल ही आएगा, कैपिटल कैपिटल स्मॉल स्मॉल। फिर उसके बाद हम देखेंगे, बहुत अच्छे से समझना मेरी बात, ठीक, ध्यान से समझने की कोशिश करें। इसको इसके साथ करते हैं तो capital R small R capital Y small Y, इसको इसके साथ करते हैं कैपिटल आर और small R small Y small Y, समझ गए। अब इनको इनके साथ करना है तो capital R small R capital Y capital Y, इसको इसके साथ कैपिटल आर, समझ में आ रही बात, capital R small R cap capital Y small Y capital Y small Y, गलती मत करना। इसको इसके साथ small R small R capital Y capital Y, है ना। इनको इनके साथ small R small R small R small R, ठीक, और इसके बाद capital Y small Y capital Y small Y. अब इनके साथ देखते हैं, इनके साथ कलर अच्छा नहीं है, ये वाला लो, इनके साथ और इन सभी के साथ, तो कैपिटल आर कैपिटल आर और उसके बाद small R capital Y small Y, capital R capital R small R small Y small Y, small R small R है ना, स्मॉल वाई कैपिटल वाई, फिर उसके बाद स्मॉल आर स्मॉल आर और स्मॉल वाई स्मॉल वाई। यहां तक आप मुझे बताओ कोई समस्या हुई क्या? बोलो यहां तक बेटा समझ में आया? कोई समस्या हो तो बताइएगा। यहां तक आप लोगों को एक परसेंट कोई भी समस्या नहीं होगी, ठीक है बच्चों? यहां तक बता दो। अंशिका क्या प्रॉब्लम हो गया बेटा? ठीक है, जहां प्रॉब्लम है बताना। अब मैं अगर मेरी क्लास में इधर नहीं समझ में आया ये तो शायद फिर आपको और समस्याएं होंगी। कोई कंफ्यूजन नहीं है, कुछ भी नहीं है, ध्यान से सुनते जाओ, ठीक। अब अगर आप इन नौ लोगों को देखेंगे, इन नौ लोगों को देखेंगे तो अब इनमें हर चीज का मैं मतलब बताता हूं। जैसे मैं इसको उठाया मैंने, अगर एक भी कैपिटल आर है और कैपिटल आर हमने गोल के लिए ले रखा है, तो इसका मतलब है जो भी हमको मटर का बीज मिलेगा हंड्रेड परसेंट वो गोल होगा। एक भी अगर कैपिटल वाई है, ये चीज इधर सेट कर लो, एक भी कैपिटल आर है तो मटर का बीज गोल होगा, एक भी कैपिटल वाई है तो मटर का बीज हंड्रेड परसेंट पीला होगा। क्यों? क्योंकि कैपिटल आर उसका प्रभावी लक्षण है और कैपिटल वाई उसका प्रभावी लक्षण है। कैपिटल वाई मतलब पीला कलर और कैपिटल आर का मतलब गोल, ये उनके प्रभावी लक्षण हैं। तो एक भी अगर कैपिटल आर है, देखो इसमें कैपिटल आर है, इसमें कैपिटल आर है, इसमें कैपिटल आर है और इसमें कैपिटल आर है, यह बात तो तय हो गई कि इन टोटल सोलह में से बारह जो होंगे हंड्रेड परसेंट वो गोल होंगे। अगर पूछ ले भाई गोल कितने होंगे, बारह। देखो बारह लोग गोल होंगे। ये बातें आपको कोई बताता है? ये सिर्फ एक मैथ का टीचर ही इसको समझा सकता है। समझिए मेरी बात, ऐसा नहीं है कि बायो के टीचर को मैथ नहीं आती, लेकिन हम इतना दिमाग लगा क्यों रहे हैं ताकि आप उतना सोचिए और आपको उतना आए, समझे? चले भाई, सो इतनी बात क्लियर हो गई। आगे चलते हैं। अब हम इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं, पढ़ते हैं और उसके बाद आगे चलते हैं। अभी और कुछ भी है उसमें, अभी मुझे बताना है। निष्कर्ष में क्या लिखना है। मेंडल ने द्विसंकर संकरण प्रयोग में जब गोल और पीले और हरे और झुर्रीदार बीज वाले पौधों के बीच में संकरण कराया तो एफ वन पीढ़ी में सभी पौधे, एक चीज और है जो मुझे सही करानी है, वो आप नोट्स में इधर सही कर लो।
सही कर लो बेटा, इधर यहां पर पीले कर लो, और प्लीज मुझे कोई याद दिला देना, ठीक है। आ, कविता मुझे मैसेज कर देना कि सर इधर नोट सही कर लो। गोल और पीले और झुर्रीदार और हरे, इधर हरे कर लो, ठीक है। ये मिस्टेक था इसमें, वो मुझे पहले ही क्लियर था, लेकिन मैंने सोचा अभी बताऊंगा तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक, समझ में आई बात। इन्होंने गोल और पीले, अब देखो गोल और पीले कैसे कराया था, अगर आप इसको देखना चाहो तो देखो, ये देखो गोल और पीला, हरा और झुर्रीदार, इनके बीच में संकरण कराया। चलो मैं इसी में बताता हूं। जब मेंडल ने गोल और पीले, गोल और पीले, हरे और झुर्रीदार मटर के बीजों के बीच में संकरण कराया तो सारे जो उनको बीज मिले वो पीले और गोल मिले। इसका मतलब पीला और गोलपन इनका प्रभावी लक्षण था, ऐसा लिख सकते हो थ्योरी में। फिर आगे बताओगे कि जब इन्होंने पीला और गोल बीज लेने के बाद, भाई पीला और गोल था, इसके जीन में यह पाया गया, और इससे अब अगली पीढ़ी में जब गए, ये हमारी F2 पीढ़ी बनकर आई, ये F2 पीढ़ी थी, ये F2 पीढ़ी थी, है ना, ये F2 पीढ़ी थी, और ये इनकी P2 पीढ़ी है, ये इनकी P2 है, ठीक। तो ये जब इनकी F2 पीढ़ी थी, इन्होंने देखा फिर से संकरण कराया तो इनको इस तरीके का एक चार्ट मिला। इसके बारे में बात करूंगा मैं, आ जाओ। मेंडल ने द्विसंकर संकरण कराया, गोल और पीले लिया, हरे और झुर्रीदार लिया। तो इन्होंने संकरण करा के देखा कि गोल और पीले वाले बीज मिले इनको, लेकिन इससे यह सिद्ध होता है कि पीला रंग और गोल आकार प्रभावी लक्षण है, जबकि हरा रंग और झुर्रीदार इनका अप्रभावी लक्षण है। बेटा नोट्स बहुत टॉप क्लास का है, इससे बेहतर नहीं मिलेगा, ठीक। यही चीज अभी हमने बताई। अब उसके बाद फिर से सुनिए कि F1 पीढ़ी के पौधों में जब इन्होंने परागण कराया तो F2 पीढ़ी में चार प्रकार के पौधे प्राप्त हुए। कितने प्रकार के पौधे इनको प्राप्त हुए? चार प्रकार के। अब चार प्रकार के कौन कौन से थे, ध्यान से देखना, चार प्रकार के कौन से थे? पीले गोल, हरे गोल, पीले झुर्रीदार और हरे झुर्रीदार। पीले गोल, हरे गोल, पीले झुर्रीदार, हरे झुर्रीदार, इनको इस तरीके से मिले। अब मैं इनको अलग से करके दिखाऊंगा तभी आपको समझ में आएगा। चलिए इधर आते हैं, यहां पे लिखना शुरू करते हैं। इनको मैं क्या बताने जा रहा हूं इधर, लक्षण प्रारूप। ये एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, लक्षण प्रारूप, जिसे हम कहते हैं बच्चों क्या, लक्षण प्रारूप अनुपात, है ना। और जिसे हम कहेंगे, अब ये इस तरीके से बताऊंगा कि आज के पहले आपने नहीं पढ़ा होगा, I am hundred percent sure कि इसो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, फिनोटाइप।
ये क्या होगा बच्चों? फिनोटाइप। ठीक, अब फिर से जरा गौर फरमाना और सुनना मेरी बात। इन्होंने देखा अपने निष्कर्ष में कि पीले गोल, हरे गोल, पीले झुर्रीदार, हरे झुर्रीदार, अब ये कहां से हुए, ये सारी चीजें कहां से लिखी? यहीं से लिखी। देखो, पीले गोल, हरे गोल, पीला झुर्रीदार, हरा झुर्रीदार, जो कि हम पहले बता चुके। ये तो बताया कि पीला गोल, हरा गोल, पीला झुर्रीदार, हरा झुर्रीदार। चलिए आगे चलते हैं। क्या हुआ? पीला गोल, पीला गोल, पीला गोल, हरा गोल, पीला गोल, हरा गोल, पीला झुर्रीदार, पीला झुर्री, ऐसे लिख के आना ना, एग्जामिनर ऐसा नहीं होगा कि आपका नंबर काट ले हरा झुर्रीदार, क्योंकि आपने इसमें कुछ नहीं छोड़ा, सब बता डाला। ठीक, देखो अब इनके बीच में इनको अनुपात निकालना है। अब देखते जाना क्या होगा। पीला गोल के लिए पहले कोड लिखते हैं हम लोग, चलिए कोड बनाते हैं। अब पीला गोल, गोल के लिए हमने लिखा कैपिटल आर और पीले के लिए हमने क्या लिखा? येलो, है ना। पीला गोल, फिर हरा गोल, हरा गोल, पीला गोल। ठीक, ध्यान से मेरी बात को सुनना। ये हमने कोड में यहां लिख दिया है ना, और गोल के लिए इधर हमने लिखा कैपिटल और इसके लिए हमने हमने लिखा स्मॉल, हरा गोल, है ना। हमने हमें पता है कि गोल के लिए हम कैपिटल लिखते हैं, हरे के लिए हम लोग क्या लिखेंगे? नहीं नहीं, हरे के लिए हम लोग वाई लिख रहे थे। अरे यार सब चला गया, समझ गया ना, वो केवल एनिमेशन गया है, बाकी कुछ नहीं गया है। ठीक, वापस भी नहीं आएगा। चलो हरे के लिए क्या करेंगे? हरे के लिए स्मॉल वाई। ठीक, पीला, अभी आपको पता है कि पीला इसका जो लक्षण था वो क्या था बच्चों? प्रभावी था। तो इसके लिए हम लोग पीले के लिए क्या लिखते हैं? कैपिटल वाई, और उसके बाद झुर्रीदार के लिए हम लोग स्मॉल are, है ना। हरा, अगर हरे के झुर्रीदार की बात करते हैं, झुर्रीदार के लिए ये और हरे के लिए ये। ठीक, अब मुझे ये ढूंढना है कि जो पीला भी हो गोल भी हो, ऐसा ढूंढना है जो पीला भी हो गोल भी हो। चले पीला और गोल, यानी कि कैपिटल आर भी होना चाहिए और कैपिटल वाई भी होना चाहिए। चलिए देखते हैं, देखते हैं कैपिटल आर और कैपिटल वाई, गिनते जाना। ये वाला क्या होगा? कैपिटल आर है, कैपिटल वाई है, एक दो तीन चार, कम से कम ये होना चाहिए, एक दो तीन चार पांच, फिर छह, ध्यान से देखना, नहीं पांच, ये मिला पांच, एक दो तीन चार पांच, टिक लगाते जा रहे हैं।
एक दो तीन चार, ये गोल भी है पीला भी है, गोल भी है पीला भी है, गोल भी है पीला भी है। कैसे पता चल रहा है? आर का मतलब कैपिटल आर का मतलब गोल, स्मॉल are है छोड़ दो, हमें कैपिटल आर कैपिटल वाई ढूंढना है। इसमें capital R capital Y, capital R capital Y, capital R capital Y. क्या इसमें कैपिटल वाई नहीं है, इसको छोड़ो, ये बेकार है। Capital R capital Y, capital R capital Y, capital R capital Y. अब किसी में तुमको कैपिटल आर कैपिटल वाई मिलेगा नहीं, हाँ मिला, ये मिल गया। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, कितने मिले? नौ। समझ में आ रही बात? तो इसका मतलब ये हो गया नौ। बेटा आपको ऐसे कोई नहीं बताने वाला, ठीक। अब हमको कैपिटल आर स्मॉल वाई ढूंढना है, जिसमें कैपिटल आर हो और स्मॉल वाई हो, लेकिन कैपिटल वाई नहीं होना चाहिए। कैपिटल वाई हो गया तो वो हंड्रेड परसेंट पीला चला जाएगा फिर, समझ गए? हमें स्मॉल वाई ढूंढना है और कैपिटल वाई नहीं होना चाहिए। स्मॉल वाई कैपिटल आर, आओ भाई कैपिटल आर ये वाले तो खत्म। अभी कैपिटल आर के कितने बचे? ये बचा, ये बचा, ये बचा, तीन लोग हैं। देखते हैं, capital R small Y, capital R small Y, capital R small Y, इसका मतलब ये सारे मिल गए, ये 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 मिल गए। बोलो बात समझ में आ गई? इसमें कैपिटल आर भी है, कैपिटल आर भी है, कैपिटल आर भी है और स्मॉल वाई है, स्मॉल वाई, स्मॉल वाई, लेकिन कैपिटल वाई नहीं है। इसका मतलब एक दो तीन लोग। ये लोग कैसे थे? हरे भी थे, गोल भी थे। अब पीला और झुर्रीदार, पीला और झुर्रीदार, पीला और झुर्रीदार का मतलब है कि कैपिटल वाई हंड्रेड परसेंट होना चाहिए और कैपिटल वाई हंड्रेड परसेंट होना चाहिए और उसके बाद स्मॉल are होगा, ठीक। चलो स्मॉल are, ये चार ही बच्चे, इन्हीं में ढूंढना पड़ेगा। तो हमने कहा था दूसरा चिन्ह कोई बनाते ना, दूसरे कलर का, कैसा चिन्ह बना दे बताओ? स्टार बना देते हैं, ठीक। देखो हमने क्या बोला था, क्या होना चाहिए? Small R capital Y, small R capital Y. देखो स्मॉल are है कैपिटल वाई है, स्मॉल are है कैपिटल वाई है, स्मॉल are है कैपिटल वाई है, इसका मतलब ये हो गए। और एक ही बचा बेचारा ये, इसको लिए क्या चिन्ह बना दे? क्वेश्चन मार्क, समझ गए? तो ये देखो एक दो तीन और ये हो गया एक। अब इनको गिन डालो, नौ तीन तीन एक, सोलह है कि नहीं? सोलह है टोटल, गिनो। ये है इनका लक्षण प्रारूप अनुपात यानी फिनोटाइप। बेटा जिस बच्चे ने यह वीडियो पूरा देख लिया उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हमने क्योंकि पूरा आपके सामने एक एक चीज डिस्कस की है, हमें उम्मीद है आपको पूरी चीजें समझ में आई होंगी। इनका जीनोटाइप नहीं पूछा जाता पेपर में, बताने को तो मैं बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। जीनोटाइप इनका नहीं पूछा जाता है तो वो आपको नहीं पढ़ना है, टेंथ क्लास के लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है।
ठीक है। और जीनोटाइप बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, कभी आज तक नहीं पूछा गया तो उसको नहीं आपको पढ़ना है, ठीक। बताने को मैं बता सकता हूं, पूछा कभी नहीं गया। इस तरीके से इनका ये लक्षण प्रारूप हो गया। आपको मैंने पूरा नोट्स दे दिया, आपको मैंने हर चीज बता दी। एक बार हम द्विसंकर को फिर से रिपीट कर देते हैं। इन्होंने क्या किया था, गोल और पीला बीज लिया था, हरा और झुर्रीदार लिया था, उनके बीच में संकरण कराया था, तो इनको गोल और पीला बीज मिला था। फिर उन्होंने बोला कि इनका गोलापन जो था वो इनका प्रभावी लक्षण था और पीलापन जो था वो भी इनका प्रभावी लक्षण था। इसको ये एफ टू पीढ़ी में लेके गए, इनके बीच में परागण करा दिया। उसके बाद इन्होंने देखा कि जब इसके बीच में परागण कराते हैं तो इनको 16 रिजल्ट मिलते हैं टोटल। इन 16 रिजल्टों में उन्होंने ये चीज देखी कि 9 लोग ऐसे थे, 9 लोग ऐसे थे जो गोल और पीला यानी गोल और पीला बनाते हैं, 3 लोग ऐसे हैं जो हरा और गोल बनाते हैं, 3 लोग ऐसे हैं जो पीला और झुर्रीदार है, और एक लोग ऐसा है जो हरा और झुर्रीदार है। मतलब बहुत कम ऐसे चांस थे कि हरा और झुर्रीदार यानी कि अप्रभावी गुण ऐसा हो। इसीलिए जब मटर की खेती होती है तो कहते हैं बीज थोड़े ज्यादा डालो, हो सकता है कि सारे बीज अच्छे ना हो, इसीलिए ऐसा होता है, थोड़े ज्यादा बीज डाले जाते हैं, ठीक। या कोई भी खेती होती है सब में ही होता है, ठीक। अब आप लोगों को ये पूरी बात I think समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब मुझे जो भी पूछना है उनको, जो भी पूछना है वो सारी चीजें पूछ सकते हो 2 मिनट के लिए। बेटा फिनोटाइप पूछा जाता है, जीनोटाइप नहीं पूछा जाता। फिनोटाइप पूछा जाता है, जीनोटाइप नहीं पूछा जाता। जल्दी बता दो मुझे एक बार। जिनको ये फ्लो चार्ट नहीं समझ में आया वो लोग गलती कर रहे हो। मैंने एक चीज बोली है, एक चीज में एक बार में एक, एक बार में किसी को कुछ समझ में नहीं आता, कम से कम उसको रिपीट करके इसी वीडियो को खुद से एक बार शांति के साथ बैठ के देखो, जिसमें आपका दिमाग कमेंट पे नहीं होगा, सिर्फ इस वीडियो पे होगा। उस वीडियो को उस बच्चे को समझ में आएगा। कोई सवाल है तो पूछ लो। अब अगले सेशन में क्या होने वाला है, अगला सेशन जो है वो होने वाला है अब मेंडल के नियम, मेंडल के नियम। और मैं फिर बता दूं बेटा, मेंडल के नियम आपको तभी समझ में आएंगे जब आप ये संकरण पढ़ लोगे। मेंडल ने अपने 3 नियम दिए थे और ये तीनों के तीनों नियम इसी संकरण पे आधारित हैं। तो पहले इस संकरण को कवर कर लो, तब जाके आपको मेंडल के बाकी के नियम समझ में आएंगे।
Thank you so much Shikha. Gene क्या है बेटा? जीन को तुम ऐसा समझ सकते हो कि सूचना रखने वाले, ये, ये सूचना रखते हैं, है ना, कि अब पीढ़ी कैसी थी, ये जू जीन है। डेफिनेशन मैंने पिछले लेक्चर में दे रखा है। एक बच्चा बोल रहा है मेंडल लॉ यही तो है। बेटा मेंडल लॉ है तो यही कह सकते हो इनको, लेकिन उन्होंने अलग-अलग नाम दिए थे, उन्होंने कुछ बताया था इसके बारे में, तो इसलिए अब अलग से जो टॉपिक आएगा मेंडल के नियम, वो हम थोड़ा फास्ट पढ़ाएंगे। आ रही बात समझ में? सर प्रभावी और अप्रभावी में डिफरेंस क्या होता है? प्रभावी लक्षण वो लक्षण होते हैं जो हमें दिखाई देते हैं, और या हम बोल सकते हैं कि प्रभावी लक्षण वो लक्षण होते हैं जो, आ, जो ऊपर दिखाई देते हैं। जो अप्रभावी लक्षण है वो हमें ऊपर से दिखाई नहीं देंगे, है ना, वो उसके जीन में उपस्थित तो होंगे लेकिन हमको दिखाई नहीं देंगे, है ना। ये मैंने आप लोगों को बता दिया था। चलिए थैंक यू सो मच आज के सेशन के लिए। अगर आप लोगों को आप हिंदी पढ़ा दो मजा आएगा, है कुछ सरप्राइज आने वाले टाइम में, परेशान मत हो, ठीक है। चलो आई थिंक आप लोगों को इतना समझ में आएगा, आया होगा। आ, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा, अगर सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर जाना कि आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा है, क्योंकि आप सभी की कमेंट्स का हमें इंतज़ार रहता है भरपूर। जैसा भी आपको समझ में आया हो प्लीज़ और प्लीज़ कमेंट करके जाना। अभी भी 200 लोग देख रहे हैं वीडियो को, और अगर 200 कमेंट्स करके जाओगे तो कितना अच्छा लगेगा, आने वाले बच्चों को पता चलेगा कि हाँ इस वीडियो में कुछ है, अंदर कुछ है। चलिए फिर आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू सो मच, ठीक है। मॉडल पेपर वगैरह सब कराए जाएंगे, अनसॉल्व भी कराया जाएगा, सब कुछ कराया जाएगा। अभी हमारे पास समय है, अब आप जितना पढ़ा दिया मैंने अगर पढ़ लो बहुत अच्छे से। आनुवंशिकता की कमी थी तो भाई वो भी हम पूरा कर दे रहे हैं, 3-4 दिन में ये पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर क्वेश्चन आंसर करा दूंगा, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही। कल शाम को 5 बजे मेंडल के नियम, और उसके बाद आज रात में 8 बजे सबसे कठिन वाले क्वेश्चन गणित के मिलते हैं 8 बजे रात में, करेक्ट 8 बजे। Okay, bye bye.